घर घोड़ा नगर पंचायत अध्यक्ष के खलाफ दस पार्शदों ने कलेक्टरेट को एक अविश्वास प्रस्ताफ सौपा है। आपको बता दें कि जिले की नगर पंचायत घर घोडा में पार्षदों और नगर पंचायत अध्यक्ष के बीच कई दिनों से कई मुद्धों को लेकर खीज चाल रहे है। जिस कारण नगर पंचायत जिले भर में सुर्ख्यों पर चाय हुआ है। आपको बता दें कि घर घोड़ा के दस पार्शदों ने हस्ताक्षरित लिखित आवेदन से कलेक्टर रायगर को अवगत कराया है। अध्यक्ष के किलाव कोई मामलों पर अविश्वास प्रस्ताव प्रस्तृत किया है। फिर मेरे खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव कॉंग्रेस पार्शतो द्वारा कलेक्ट्रेट को सौपा गया है जो कि बिलकुल निराधार और गलत है अभी आवेदन दिये हैं कांग्रेस के दस आट पार्शत दो निर्दरी मिलके आवेदन दिये हैं 12 तारिक तेरा तारिक को आपे जमा हुआ था आज नगर पंचार्व में उकलेटर पहुंचा है इनने मेरे प्यारोप लगाया है कि मैंने अपने दिकार का दूर करते हुए प्यासी और परिषट के बैठा गुलाए जबकि आरोप लगाने वाला उपाध्याच भी हर परिषब ने और समंधित पारसाद हर बैठाट में उपाध्य थे जो भी निर्णा हुआ है कि इतना कार हुआ है सब्सक्राइब करोना के बावजूद भी हमने बहुत सब्सक्राइब करते हैं राइगार से महेंद्र अग्रवाल की रिपोर्ट